माना जा रहा है कि बहुत जल्द ही जो भव्य मंदिर का निर्माण हो रहा है उसको पूरा कर लिया जाएगा और इसको लेकर जगह जगह जहां जहां से भी शिलाएं निकली, आस्था का ऐसा जन सैलाब देखने को मिला, मानो अभी से ही वो भव्यता जो दो हज़ार चौबीस में आनी हो वो अभी से दिख रही है। इसको लेकर भक्तों में बेहद उत्साह है, लोग निकल रहे हैं शिलापटों को छूने के लिए, आशीर्वाद लेने के लिए। आपको कुछ रिएक्शन सुनाते हैं उससे पहले।
कितने विशाल शिलाखंड हैं, चौदह टन, पंद्रह टन, सत्ताईस से तीस टन नदी तट से बाहर निकालना ये आदमी का काम नहीं था। नेपाल सरकार ने भरपूर सहयोग किया। महाराज श्री का निवेदन था कि मिथिला की परंपरा है कि हम कन्या के घर कुछ ना कुछ सौगात भेजते रहते हैं, हर साल भेजते हैं। भारत में भी है, हिंदू परिवारों में सब जगह होगी, यहाँ लोग बैठे हैं, गृहस्थ लोग बैठे हैं, वो जानते भी होंगे। तो ये शिलाई नहीं आई।
शालिग्राम एक ऐसा जो है, ये सामान्य शिला नहीं है। शालिग्राम एक ऐसे जो स्वयं प्रतिष्ठित है, प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं पड़ती है। और अगर भगवान उसमें प्रतिष्ठित हैं तो उनके ऊपर हथौड़ी चले, छीनी चले, इससे बड़ा अनर्थ हो जाएगा, मैं बता रहा हूं। इसलिए मैं संबंधित श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट के सभी ट्रस्टियों से और सभी लोगों से मेरा करबद्ध निवेदन है कि ऐसा अनर्थ न करें। इनको इसी रूप से हम लोग पूजेंगे, पूरी दुनिया के लोग पूजेंगे। और शालिग्राम स्वयं प्रतिष्ठित शिला है, इसलिए उनके ऊपर छीनी हथौड़ी न चलाई जाए।
तो अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के साथ रामलला की प्रतिमा का काम भी बेहद तेजी के साथ चल रहा है और ऐसे में शालिग्राम में शिलाओं की पूजा होनी है और जो इतिहास है वो छह करोड़ साल पुराना बताया जा रहा है, क्योंकि नेपाल की गंडक नदी से ये शिलाएं निकाली जा रही हैं। जो उत्साह है भक्तों का वो बेहद चरम पर है। और देखिए जहां जहां पर भी ये शिलाएं निकली, जहां जहां से भी इस इन शिलाओं ने प्रवेश किया, वहां पर पूरा परिसर जय श्री राम के उद्घोष से गूंजायमान हो उठा। मान्यताएं इससे जुड़ी बहुत सारी हैं और ये पत्थर अयोध्या में राम जन्मभूमि मंदिर पर निर्माण कार्य प्रगति में इनका प्रयोग किया जाएगा। आपको ये भी बता दें कि छिन्न मस्तिका मंदिर में ये जत्था रुका था और जब मंगलवार को ये जत्था निकला तो रामलला के भक्त सड़क के दोनों किनारे पर खड़े होकर जय श्री राम के जय घोष लगा रहे थे।
और इस पर हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़ चुके हैं, एक पूरा खास पैनल जुड़ चुका है। सबसे पहले रूबरू कराते हैं, हमारे साथ डॉक्टर विवेक तांगड़ी जी जुड़ चुके हैं, अध्यक्ष प्राचीन हनुमान मंदिर से, बहुत स्वागत है। और हमारे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं जगत गुरु परमहंस जी अयोध्या से, सीधा रुख करूंगी आपका भी, आप दोनों का भी बहुत बहुत स्वागत है। शुरुआत करती हूँ डॉक्टर विवेक तांगड़ी जी आपसे।
जी,
जो बातें हम लोग कर रहे हैं, जो चीज़ें बताई जा रही हैं, और देखिए भव्यता बहुत है, दो हज़ार मंदिर का पूरा निर्माण हो जाएगा दो हज़ार चौबीस में, लेकिन बड़ी बात यह है कि शिलाओं को लेकर बहुत सारी मान्यताएं हैं। आप कैसे महत्व बताएंगे इनका?
आ, शिला को लेके ये विशेष शिला है जिसे शालिग्राम शिला कहते हैं। और जैसा कि बताया गया है कि गंडकी नदी में छः करोड़ वर्ष पहले की शिला है जिसको बहुत प्रयासों से यहाँ तक लाया गया है। और सबसे बड़ी बात इसमें इसका जो सबसे सुंदर पक्ष देखें तो जिस प्रकार से हम सब जानते हैं कि ये राम जी का नेपाल जो है ससुराल है और वहाँ से वो शिला आई है। और शालिग्राम का अपने ही रूप में बहुत महत्व है। जैसे शालिग्राम को साक्षात विष्णु जी का अवतार बताते हैं, तो मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम जिस प्रकार से विष्णु अवतार हैं, उसी प्रकार से शालिग्राम भी विष्णु अवतार हैं।
जी। हम्म
ये परम सौभाग्य का विषय है कि उस पवित्र पत्थर से हमारे प्रिय हम सब की आत्मा में बसने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम का भव्य मूर्ति बनेगी और हम सब लोग आ, उस उस मूर्ति के दर्शन करके निश्चित रूप से आ, सुख और आ, शांति को प्राप्त करेंगे।
हम्म बिल्कुल, आपके पास मैं वापस लौटूंगी और एक बार रुक कर लेते हैं जगत गुरु का अयोध्या से हमारे साथ जुड़े हैं। देखिए राम नाम का उद्घोष तो चारों तरफ ही हो रहा है जगत गुरु परमहंस आचार्य जी, लेकिन बड़ी बात यह है, महत्ता समझा रहे हैं विवेक तांगड़ी जी, आपसे भी जानेंगे सिर्फ यही पत्थर ही क्यों चुने गए?
लला की प्रतिमा प्रतिष्ठित करने की बात आई तो स्वाभाविक है कि लोगों में ये उत्सुकता हुई,
जी।
रामलला की बननी है तो सबसे अच्छा पत्थर कौन होगा, सबसे अच्छी शिला कौन होगी, पवित्रतम शिला कौन होगी।
हम्म
तो भावना में शालिग्राम का लोगों ने चयन किया। लेकिन इन लोगों को ये भी जानना चाहिए कि जो अन्य शिलाएं और पत्थर होते हैं उनको पहले उनको तराशा जाता है, मूर्ति का रूप दिया जाता है, इसके बाद वेद मंत्रों से वैदिक पद्धति से प्राण प्रतिष्ठा की जाती है और प्राण प्रतिष्ठा के बाद फिर भगवान उसमें प्रतिष्ठित होते हैं, फिर उनका पूजन अर्चन शुरू होता है।
हम्म
लेकिन हम तमाम आपके चैनल के माध्यम से जो भी
धर्माचार्य हैं, शंकराचार्य हैं, साधु संत हैं या विद्वान हैं, उनसे मैं कहूंगा कि शालिग्राम स्वयं प्रतिष्ठित होते हैं, उनके प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं होती है, वो जीवाश्म है।
जी। हम्म। जी।
तो जब वो उसमें वो साक्षात भगवान है तो उनके ऊपर हथौड़ी चले, छीनी चले, डंडा चले, ये कौन सा विद्वान कर सकता है, कौन से धर्माचार्य कर सकते हैं?
हम्म। हम्म।
इसलिए ये एक भावना में निर्णय लिया गया कि शालिग्राम पत्थर से मूर्ति बनाई जाएगी।
हम्म।
शालिग्राम में छीनी हथौड़ी नहीं चल सकती है, वो साक्षात रामलला हैं, उसी रूप में आप विराजमान करके उनका पूजन अर्चन करें, पूरी दुनिया का कल्याण होगा। लेकिन उनके ऊपर हथौड़ी मारे कोई, अब मूर्ति बनाएंगे तो हथौड़ी तो चलाना पड़ेगा, तो अगर उनके ऊपर हथौड़ी चलेगी और उसमें साक्षात प्रतिष्ठित हैं तो इसमें घोर अनर्थ हो जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
जो भी विद्वान लोग हैं तो थोड़ा सा शास्त्रीय पक्ष को रखें, क्योंकि कहा गया है तस्मात् शास्त्रम प्रमाणम ते कार्या कार्य व्यवस्थितो, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, शास्त्र जो बताता है वो प्रमाणिक होता है।
हम्म।
व्यक्ति अगर, अगर अपने मन गढ़ंत विचार कर लेगा या कोई भावनात्मक विचार कर लेगा तो वह जो है वह सही नहीं होता है। इसलिए शालिग्राम जो है स्वयं भगवान है, जैसा कि अभी आचार्य जी कह रहे थे, लेकिन शालिग्राम पर छीनी हथौड़ी नहीं चल सकती, शालिग्राम से प्रतिमा नहीं तराशी जा सकती है, इस पर भी लोग विचार करें।
जी। हम्म। जी। ठीक है, एक बार रुक, जी बिल्कुल आपके पास मैं वापस लौटूंगी परमहंस जी। हमारे साथ इस वक्त नागेंद्र महाराज भी इस पैनल पर जुड़ चुके हैं और साथ ही साथ साध्वी गीतांबा तीर्थ जी भी जुड़ चुकी हैं। रुक कर लेते हैं एक बार उनका भी एक एक टिप्पणी उनसे भी लेते हैं। बहुत स्वागत है नागेंद्र महाराज जी आपसे, आप ताल्लुक रखते हैं काशी विद्वत परिषद से, बहुत स्वागत है। और सर देखिए, महत्व महत्व हम समझ रहे हैं, जानने की कोशिश कर रहे हैं, अगर आपकी बात करें तो आप इसे कैसे देख रहे हैं?
जी, मैं बताना चाहूंगा, आदरणीय हमारे परमहंस जी ने जो बात कही है, शालिग्राम शिला जो है स्वयं प्रकट होती है और वो पूजनीय होती है, लेकिन हमारे यहाँ शास्त्रीय विधान है प्राण प्रतिष्ठा का।
जी
तो प्राण प्रतिष्ठा जब उसमें होगी तब पूर्ण रूप से उसमें प्राण आएंगे और यह बहुत ही उत्तम विचार है जो शालिग्राम शिला के द्वारा प्रभु श्री राम की मूर्ति वहां बनेगी, अच्छा है। और वैसे मुख्य रूप से तो प्राण प्रतिष्ठा के द्वारा ही उसमें प्राण आएंगे।
जी ठीक है।
शालिग्राम शालिग्राम स्वयं प्रतिष्ठित होते हैं।
हम्म।
अन्य शिलाओं से जो मूर्ति बनती है उसमें प्राण प्रतिष्ठा की जाती है, शालिग्राम की प्राण प्रतिष्ठा नहीं होती है महोदय।
नौ इंच से ऊंची जो मूर्ति होती है उसकी प्राण प्रतिष्ठा होती है।
अरे आप क्या शालिग्राम शालिग्राम के ऊपर या आप मानते हैं कि शालिग्राम जो है तो स्वयं प्रतिष्ठित भगवान है, मानते हैं नहीं मानते हैं?
शालिग्राम जी को साक्षात भगवान का स्वरूप माना गया है, लेकिन विशाल रूप में जब मूर्ति का रूप दिया जाता है,
जब साक्षात भगवान का स्वरूप माना गया है तो फिर उसमें दोबारा प्राण प्रतिष्ठा की क्या जरूरत है और उनके ऊपर हथौड़ी चलाई जाए क्या उचित है ये?
विशाल रूप में जब मूर्ति का रूप दिया जाएगा तो उसमें प्राण प्रतिष्ठा की आवश्यकता पड़ेगी।
ये आपको परमहंस जी जानकारी होनी चाहिए कि नौ इंच से ऊंची मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा होती है तो ही वो मूर्त रूप लेती है, तभी देव प्रतिष्ठित होते हैं उसमें।
मैं मैं आपसे ये पूछ रहा हूं कि शालिग्राम भगवान जब साक्षात विष्णु के रूप आप स्वयं मान रहे हैं तो उनके ऊपर हथौड़ी छीनी नहीं चलना चाहिए। वो जैसे शालिग्राम है उसी रूप से उनको हम भगवान के रूप में पूजें। और जो प्रतिमा बनाई जाती है शालिग्राम से नहीं बनती है।
मैं व,
अन्य किसी आप अष्ट धातु की प्रतिमा बनाइए, अन्य किसी जो है शिलाओं से प्रतिमा बनाइए, शालिग्राम के ऊपर आप हथौड़ी चला करके प्रतिमा बनाएंगे?
मैं वही बता रहा हूँ स्वामी जी, नौ इंच से नीची मूर्ति होती है उसकी प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं पड़ती है। नौ इंच से नीची जो मूर्ति होती है उसमें प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं होती है, और नौ इंच से ऊंचा जो शालिग्राम है उनकी प्राण प्रतिष्ठा की आवश्यकता होती है। ये शास्त्रीय विधान है।
कहाँ लिखा हुआ है बताइए? आप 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 बताइए कि नौ इंच से ऊपर जो पत्थर है शालिग्राम, वो शालिग्राम नहीं है क्या? वो विष्णु के रूप नहीं है क्या?
वो शिला रूप है, लेकिन जब प्राण प्रतिष्ठा उसमें होती है तब देव मूर्त उसमें स्थापित होंगे, आधार होता है उनका, तब जाकर के उसमें प्रतिष्ठा होगी।
बताइए, बताइए कहाँ लिखा है?
शास्त्रों में है, मैं प्रमाण दे दूंगा आपको।
आप प्रमाण दीजिए ना, आप पूछ रहे हैं, बताइए। आप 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 कोई भी लौकिक वैदिक कोई प्रमाण दीजिए। शालिग्राम स्वयं प्रतिष्ठित है। शालिग्राम चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो, शालिग्राम की मूर्ति नहीं बनाई जाती है।
मैं मैं बता रहा हूँ शालिग्राम प्रतिष्ठित है।
चलिए ठीक है,
नौ इंच से नीचे की जो पत्थर होता है वो उसमें मूर्ति पूजा प्रतिष्ठा करने की जरूरत नहीं होती है शालिग्राम जी में, वो स्वयं पूजित होते हैं, वो प्रतिष्ठित।
ठीक है। विवेक तांगड़ी जी, आपका मैं रुख करूंगी। ठीक है, आप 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 बिल्कुल ठीक है, आप लोगों के जो मत है वो अलग अलग हो सकते हैं। विवेक तांगड़ी जी, आपका क्या मत है इसमें?
देखिए, निश्चित रूप से परमहंस आचार्य जगत गुरु जी ने जो कहा है कि शालिग्राम स्वयं प्रतिष्ठित देव हैं, इसमें किंचित मात्र भी संदेह नहीं है।
जी। हम्म
और जैसा हमारे दूसरे गुरु महाराज बोल रहे हैं कि नौ इंच से ऊंची मूर्ति का प्राण प्रतिष्ठा होती है, तो निश्चित रूप ये एक इसमें जिसे कह सकते हैं हम एक्सपर्ट ओपिनियन का विषय है।
हम्म हम्म
और हमारे यहाँ जो धर्माचार्य हैं, जगत गुरु शंकराचार्य हैं, इन सब से इसकी एक्सपर्ट ओपिनियन ज़रूर ली जानी चाहिए, क्योंकि ये धर्म का विषय है, आस्था का विषय है।
जी, हम्म हम्म
और एक सुंदर संयोग ये है कि जब साक्षात स्वरूप में मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम विष्णु जी ने जब अपना ये स्वरूप लिया था, जिसकी कथा है वृंदा से संबंधित।
हम्म जी, वो कथा भी चाहेंगे कि आप ब्रीफली थोड़ा सा।
जी, एक बिल्कुल बिल्कुल, ये पुराणों में सती वृंदा का एक आपने तुलसी विवाह के संबंध में सुना होगा कि तुलसी विवाह, तुलसी जी का विवाह होता है और ये जब देव देव उठावनी एकादशी होती है उस दिन, तो उस ये वृंदा नाम की एक महासती थी और उनके जो पति थे जलंधर, उनको भगवान विष्णु ने छल से मारा था, जिससे कुपित होके वृंदा ने श्राप
जी जी बिल्कुल। हम्म जी हम्म
जी
देके भगवान विष्णु को
जी
हो गया, पंद्रह मिनट हो गया।
पत्थर पत्थर का बना दिया था। और पत्थर बनाने के बाद आ, फिर वो उन्होंने
पंद्रह मिनट हो गया,
जी
जब सबने प्रार्थना की, सब प्रार्थना
पंद्रह मिनट हमारा हो गया।
उसने एक बार रखो चलाते हैं।
की तो उसमें ये कहा गया कि जब अब जब भी मेरी पूजा, वृंदा ही माँ तुलसी के रूप स्वरूप में है और दंडकी नदी के रूप में वृंदा बहती हैं और माँ तुलसी के रूप में उनकी पूजा होती है और दंडकी नदी
हम्म।
हो गया हो गया महाराज जी का
जिसे नारायणी नदी होती है उसमें वो पत्थर भगवान विष्णु के स्वरूप में पाए जाते हैं।
जी।
तो इसलिए ये संबंध है और निश्चित रूप से अगर वो, मेरा तो ये मत है कि इतना सुंदर संयोग अगर होगा तो ये बहुत ही अद्भुत संयोग होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, ये संयोग जब भी होगा बहुत सुंदर होगा। देखिए, भव्यता की तो बात हम कर रहे हैं और अगर जब ये पूरा मंदिर निर्माण हो जाएगा, आपसे हम जानेंगे जगत गुरु परमहंस जी, जब पूरा निर्माण होगा तो भव्यता कैसी होगी, कितना अलौकिक होगा वो नज़ारा।
देख रहे हैं आपका तस्वीर बैठे
देखिए, लगभग पाँच सौ वर्षों तक पीढ़ियों से राम भक्तों ने संघर्ष किया। माननीय सर्वोच्च न्यायालय से जजमेंट आने के बाद में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम लला का जो दिव्य भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, जो भक्तों के मन में एक परिकल्पना थी कि यह ये दुनिया का जो है सबसे सुंदर मंदिर होना चाहिए, हाँ ये भव्यतम होना चाहिए, सुंदरतम होना चाहिए, तो जो भक्तों की परिकल्पना थी उससे भी ज्यादा सुंदर बन रहा है।
जी। हम्म।
और निश्चित रूप से यह जो है लगभग साठ प्रतिशत जो है काम पूरा हो गया है, चालीस प्रतिशत और बचा है।
जी।
दो हज़ार चौबीस में पूर्ण रूप से बन के तैयार हो जाएगा मंदिर। और जिस तरह से मंदिर बन रहा है, वास्तव में अभी से उसका स्वरूप ये आ गया है कि अयोध्या में कदम रखते ही लोगों को अभी आभास होने लग जाता है कि लगता है कि प्रभु श्री राम बोल देंगे, लगता है प्रभु श्री राम कहीं टहल रहे हैं।
हम्म। जी।
मतलब ये राम, मैं अयोध्या तो खैर हमेशा से थी, लेकिन राम मंदिर के बिना ऐसा सुना सुना लगता था।
जी। बिल्कुल।
अब इस समय इस समय अयोध्या का इस समय वो स्वरूप हो गया है कि लग रहा है कि ये कलयुग कलयुग विदा होकर के सतयुग आ गया है।
बिल्कुल, यानी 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 कह सकते हैं जो संकल्पना हमने देखी थी भव्य राम मंदिर की, वो बहुत जल्द पूरी होने जा रही है और कह सकते हैं जो कण कण है वहां पर भगवान श्री राम विराजमान है।
हाँ, साकार होने जा रही जी,
जगत गुरु जी।
बिल्कुल विराजमान है। लेकिन ये मैं जरूर कहूंगा कि शालिग्राम पर हथौड़ा न चलाया जाए।
हम्म। हम्म।
जो बड़े धर्माचार्य हैं, शंकराचार्य हैं, विद्वान हैं, उनसे इस पर राय ली जाए, अष्ट धातु की मूर्ति बनाई जाए या और कोई विकल्प सोचा जाए, लेकिन शालिग्राम पर हथौड़ी छीनी न चलाई जाए।
हम्म। हम्म।
जो विद्वान इस पर वही राय दे जो वेद, जिनको वेदों का ज्ञान है, जिनको शास्त्रों का ज्ञान है।
हम्म।
अगर शास्त्र का ज्ञान नहीं है तो केवल मन भावुक भावुकता बस बयान न दे। देखिए, क्योंकि अगर भावुकता बस बयान दे रहे हैं तो घोर अनर्थ हो जाएगा।
हम्म।
और शालिग्राम भगवान के स्वरूप है, उनके ऊपर कोई डंडा मारे, पत्थर मारे, उसका जो है तो ये ये बर्दाश्त नहीं होगा। देखिए
बिल्कुल, नेपाल से लाया गया है इसे, नेपाल की गंडकी नदी से इसको लाया गया है। उसका क्या विशेष महत्व है? और पहचानना बताया जा रहा था कि लगभग चालीस दिन से ज्यादा का वक्त लगा सिर्फ पहचानने में इन्हें।
विवेक तांगड़ी जी।
देखिए, ऐसा शालिक शालिग्राम जो है, जैसा कि बताया गया कि कई तैंतीस प्रकार के बताए कि शालिग्राम होते हैं, उसमें चौबीस प्रकार के जो शालिग्राम है वो भगवान के चौबीस अवतारों के स्वरूप माने गए हैं।
जी ठीक है, ठीक है, आप आप कंप्लीट कीजिए। हम्म
तो उसमें उसमें देखिए है कि तुलसी जो है, तुलसी के स्पर्श से ही कितनी बड़ी भी शिला हो हिलने लग जाती है।
हम्म
वहां तुलसी का पत्ता आप डालिए, कितनी बड़ी भी शिला होगी वो उसमें जो है कंपन पैदा हो जाता है। तो इसलिए शालिग्राम और वहां जो है गंडकी नदी में जितना जैसे कहते हैं नर्मदा का हर कंकड़ शंकर है, और गंडकी नदी से जो है जो भी पत्थर निकलते हैं वो जो है शालिग्राम है, और वो स्वयं प्रतिष्ठित है, साक्षात भगवान है, उनमें प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत नहीं है।
जी हम्म
कहते हैं उनकी पूजा भी इतनी सरल बताते हैं कि धोए के पिए दिखाए के खाए सो नर नरके कभन जाए। बोले जो कुछ भोजन करते हैं तुलसी दल छोड़ के उनको अर्पित कर, कर दीजिए, प्रसाद हो जाएगा, और उनको स्नान करके और उसको आप ग्रहण कर लीजिए तो उनका चरणामृत हो जाएगा।
हम्म ठीक है
उनकी सेवा भी जो है बहुत सुलभ है, कोई भी कर सकता।
जी, ठीक है, आपके पास मैं वापस लौट रही हूँ। विवेक तांगड़ी जी।
जी आ, बिल्कुल। आ, मैं कहना चाहता हूँ कि हमारे जैसे ये शालिग्राम के जो प्रकार बताए हैं, निश्चित रूप से इसका वर्णन ब्रह्म पुराण में आता है, पद्म पुराण में आता है और गौतमीय तंत्र आ, में आता है।
हम्म
तो निश्चित ही कोई ना कोई मार्ग होगा ऐसा जो यदि आ, हमारे जो आ, शास्त्र के ज्ञाता, वेदों के ज्ञाता, जैसे अभी परमहंस आचार्य जी ने कहा, निश्चित ही कोई मार्ग होगा जिसके माध्यम से हम लोग इसको आ, अच्छे से जितनी भव्यता और जितनी पवित्रता के साथ उसको स्थापित कर पाएंगे। और दूसरा मेरा कहने का आ, ये है कि हमारे यहाँ जो त्रिदेव की त्रिदेव हैं, उसमें जो विष्णु भगवान है, जो शंकर भगवान है, इन्होंने कल्याण के लिए पार्थिव रूप में ये शिला के रूप में अपना वो किया।
हम्म
जैसे आप बताया अभी जगत गुरु ने कि नर्मदा से नर्मदेश्वर और गंडकी से आपको शालिग्राम प्राप्त होते हैं।
जी
तो इसका एक अलग ही महात्म्य है, अलग ही विधान है और शायद शास्त्रों में निश्चित रूप से हमारे पुराणों में, हमारे वेदों में हर चीज़ का, हर प्रश्न का उत्तर है।
हम्म
तो इसलिए यदि इस विषय को बहुत अधिक आ, हम सब आ, अपने हिंदू धर्माचार्यों से हाथ जोड़ के अनुरोध करते हैं कि अगर इस विषय को हम लोग शास्त्रार्थ के माध्यम से अपने जगत गुरु शंकराचार्य हमारे सब पीठों के हैं, उनकी <clears throat> उनके द्वारा इसके ऊपर हम लोग अगर एक्सपर्ट कमेंट ले लें तो निश्चित रूप से एक अच्छे स्वरूप में, क्योंकि हम सबके आस्था के प्रतीक मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम है, उनका वो मंदिर जिसके लिए संघर्ष हुआ आज भव्यता से बनने वाला है।
हम्म बिल्कुल, अगर आध्यात्म में देखा जाए, हमारे वेद पुराणों में भी इसका कोई आ, कह सकते हैं कि एक पैरामीटर होगा।
हमारे वेद पुराणों में इस विषय में हमारे जगत गुरु ज़्यादा उचित बताएंगे कि आ, हमारे वेद पुराणों में जो शास्त्रोक्त विधि से आ, मूर्ति पूजन, मूर्ति प्रतिष्ठा का विधान है, निश्चित ही उसमें मूर्ति के बनाने का भी विधान है।
जी। हम्म।
तो उस मूर्ति का आकार कैसा होना चाहिए, तो उस विधान के अनुरूप यदि उस पर चर्चा करके एक ऐसा माध्यम निकाला जाए जिससे ये अद्भुत संयोग यदि सफल हो, तो मैं तो कहूँगा कि इससे सुंदर स्थान, इससे पवित्र स्थान, इससे ऊर्जामयी स्थान संपूर्ण विश्व में कोई नहीं होगा।
जी ठीक है, हम लोग बात करें लगातार भव्यता की। हमारे साथ परमहंस जी भी जुड़े हुए हैं लगातार अयोध्या से, और मेहमान भी जुड़ेंगे। लेकिन वो तस्वीर भी देखिए, हम लोग अपने दर्शकों को लगातार दिखाना चाह रहे हैं। जब ये शिलापट पहुंची थी तो कितनी भव्य ये तस्वीर रही थी उस वक्त, और दूर दूर से पहुंचे थे श्रद्धालु इसका दर्शन करने के लिए, इसको मात्र छूना चाहते थे और वो खुद में ही आस्था में थे। इन तस्वीरों का जरा उल्लेख कर दीजिए तो और भी ज्यादा बेहतर होगा।
देखिए, ऐसा है ना, मैं मैं तो ये कहना चाहूँगा कि हमारे धर्म, हमारे जो आस्था है, हमारा धर्म है, ये सभी सभी देवी देवताओं और सभी एक निचले से निचले वर्ग, प्रत्येक व्यक्ति, चाहे वो धन संपन्न हो या ना हो, उसके लिए भी पूजन पद्धति कितनी सरलता से की जाए, निश्चित ही ये उस विधान का एक स्वरूप है जिसमें शालिग्राम और नर्मदा के नर्मदेश्वर के को स्वयं प्रतिष्ठित माना जाता है, स्वयंभू माना जाता है।
जी
तो आज कोई भी व्यक्ति श्रद्धापूर्वक उस पत्थर को ला के अपने घर देव स्थान में रख के उसकी पूजन अर्चन कर सकता है, किसी भी बड़े विधान की आवश्यकता नहीं। और आज जब आपने देखा कि ये नेपाल से यात्रा करते हुए ये विशाल शिला जब निकली है, तो निश्चित रूप से मेरे तो अभी रोमांच और रोए खड़े हो रहे हैं कि इस दिव्यता और भव्यता के स्वरूप को मैं देख नहीं पाया, लेकिन जितना मैंने आप सबके चैनलों के माध्यम से देखा, ये आस्था का अपरंपार समुद्र सैलाब है जो जन जन समुदाय के हृदय में जो राम बसते हैं उनके प्रति समर्पण की भावना है, जो ये सब लोग उसको स्पर्श करना चाहते हैं, क्योंकि जब ये विग्रह स्थापित हो जाएंगे तो निश्चित रूप में कोई गर्भगृह नहीं जा पाएगा।
जी हम्म जी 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 ठीक है, आपका मैं रुख करूंगी और परमहंस जी के पास एक बार फिर से चलते हैं। देखिए, छह करोड़ साल पुराना इसका इतिहास बताया जा रहा है, कुछ किंवदंतियां भी होंगी, कुछ कथाएं भी होंगी। महाराज जी, हम चाहते हैं कि आप हमारे दर्शकों को बताएं।
देखिए, ऐसा था कि जब जनकपुर में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम अपने अनुज लक्ष्मण जी के साथ गए और बाद में फिर वहां जो है जब धनुष तोड़े, फिर इसके बाद यहाँ से चक्रवर्ती महाराज दशरथ जो है अपने और दो पुत्र भरत शत्रुघ्न को भी लेकर के गए, तो वहां जनकपुर वासी पूरे नेपाल वासियों में इतना प्रेम हो गया भगवान से कि वो सोचे कि अब यहाँ से जाए ही नहीं।
जी। हम्म।
रोज लोग अब जब वहां से आने लगे तो उनको इतना तकलीफ हुआ, इतना तकलीफ हुआ, तो भगवान उनकी अंत के भाव को जान करके बोले, कहे चलो और कहीं जो है लोग जो है हमको हमारी पूजा के लिए लोग मूर्ति बनाएंगे, फिर उसमें जो है तो प्रतिष्ठा करेंगे। तुम्हारे यहाँ मैं जो है ऐसे रहूंगा कि कोई भी चले जाओ वहां नहाओ भी और तुलसी चढ़ा करके और मेरा पूजन भी कराओ। तो वहां स्वयं प्रतिष्ठित भगवान है। और आज वो जो चार, आज चार शिलाएं आई हैं, देखिए दो बड़ी शिलाएं हैं जिनका वजन लगभग एक सौ सत्ताईस कुंटल है, और दो उन शिलाओं के नीचे छोटे छोटे शालिग्राम, चार।
जी
मेरा मानना है एक रामलला मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम है, एक उनके अनुज लखन है जो हमेशा साथ में रहते थे, वन में भी साथ गए, और फिर जो है तीसरे चौथे जो है भरत शत्रुघ्न है। ये चारों भाई जो उस समय उस समय नेपाल वासियों, जनकपुर वासियों के प्रेम से वहां शालिग्राम के रूप में रह गए थे, आज वो उनको फिर ले आकर के यहाँ दिए हैं। मेरा मानना ये है ये भगवान का स्वरूप प्रतिष्ठित है और इन्हीं की पूजा हम लोग करेंगे, इन्हीं की पूजा से त्रिभुवन का सबका कल्याण होगा। अलग से इनमें मूर्ति बनाने की कोई जरूरत नहीं।
बिल्कुल, उस मंदिर की भव्यता क्या होगी ये कह सकते हैं कि एक कल्पना हम लोगों ने देखी थी और ये कल्पना अब साकार होने जा रही है। जहां पर भी रामलला का नाम आता है वो पूरा क्षेत्र कह सकते हैं परमहंस जी भक्तिमय हो जाता है राम नाम के उद्घोष के साथ। तो अयोध्या के तो कण कण में कहा जाता है कि भगवान है, और नेपाल से भी देखिए बहुत खास रिश्ता है।
देखिए, मैं यहाँ एक आश्चर्य की बात बताऊं।
जी।
अभी कुछ ही दिन लोग जो है, कुछ लोग आए थे यहाँ जो रामायण की प्रतियां जलाते हैं, तो कुछ लोग आए थे, दस बारह लोग आए थे, सरजू नहा के हमारे पास आके फूट फूट करके रोए, बोले गुरुदेव हम लोगों को बड़ा भरा गया, लेकिन यहाँ आने के बाद सारी दुर्भावना निकल गई और लगा कि जो राम का नहीं वो किसी काम का नहीं।
हम्म जी हम्म
इसलिए ये हमारा राष्ट्र जो है, राम ही राष्ट्र है, राष्ट्र ही राम है, हमारा राष्ट्र ही राममय है।
हम्म
तो हमने ये देखा कि अयोध्या में कदम रखने के बाद लोगों की कैसी भावनाएं परिवर्तित हो जा रही है। इस समय अयोध्या का इस समय ये
हम्म बिल्कुल, देखिए ये कोई पॉलिटिकल डिबेट नहीं है आज। देखिए आस्था से जुड़ा ये पूरे देश का मसला है, ये पूरा देश आस्था से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला है। लेकिन आप देख रहे होंगे देश में एक तरफ एक अलग माहौल है, एक तरफ चौपाई पर विवाद हो रहा है, कुछ नेता बयान दे देते हैं। अगर आप इन तमाम चीज़ों को देखें मंदिर के परिदृश्य से तो कितना अलग देख पाते हैं आप जाकर।
नहीं, देखिए ऐसा है कि ये राम मंदिर जो है ये राम राज की स्थापना करेगा। जिस दिन रामलला अपने मंदिर में विराजमान होंगे उस दिन से राम राज की शुरुआत हो जाएगी, उसी दिन भारत विश्व गुरु बन जाएगा।
ठीक है।
और इस समय भारत नहीं पूरी दुनिया के लोग राम मंदिर को देखना प्रतीक्षा कर रहे हैं कि कब रामलला विराजमान होंगे तो कब हम जा करके दर्शन करेंगे। यह एक विलक्षण बात है। आज दुनिया की, भारत की नहीं पूरी दुनिया की मैं चैलेंज करता हूं कि कम से कम पचानवे परसेंट लोग जो है राम मंदिर के दर्शन के लिए लालायित हैं। यह जो है एक प्रकार से राम राज की शुरुआत, और ऐसा वर्ल्ड में और कोई जो है कोई एग्जाम्पल नहीं हो सकता है जो हमारे प्रभु श्री राम लला के लिए राम मंदिर में विराजमान होने के उस दिन की प्रतीक्षा में पूरा विश्व जो है अपने पलक पावड़े बिछा करके इंतजार कर रहा है। ये बहुत विलक्षण बात है।
बिल्कुल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। जगत गुरु परमहंस आचार्य, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपको शायद कहीं जाना है इसलिए आप और ज़्यादा वक्त नहीं दे सकते। और भी खास लोग हमारे साथ इस पैनल में जुड़े हुए हैं, पूजनीय लोग जुड़े हुए हैं, रुक कर लेते हैं और लोगों का। नागेंद्र महाराज भी हमारे साथ बहुत देर से जुड़े हुए हैं। एक बार सर फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आप काशी विद्वत्व परिषद से वास्ता रखते हैं। आप बताइए कि जिस तरीके से महत्व है भगवान श्री राम के अयोध्या का, आस्था का जन सैलाब देखने को मिल रहा है, कुछ विवाद भी है, लेकिन बड़ी बात यह है कि जब भगवान का भव्य मंदिर निर्माण होगा तो उसकी भव्यता अलग होगी।
जी, मैं कहना चाहूंगा कि जिस पल देखने के लिए, जिस दृश्य को देखने के लिए करोड़ों हिंदुओं की, सनातनियों की आस्था जुड़ी हुई है, उनके हृदय के उद्गार जुड़े हुए हैं, वो लोग पलकें बिछाए हुए इंतजार में हैं, तो उसमें किसी चीज को विवादित नहीं बनाना चाहिए। हमारे यहाँ संपूर्ण विश्व में भारत हमारा मुख्य रूप से जो ऋषियों रामकृष्ण का देश है, संपूर्ण विश्व की आत्मा का नाम है राम। और उन राम जो योगिनो स्मरती रामः, जो योगियों के हृदय में वास करते हैं, ऐसे प्रभु श्री राम और उनका दिव्य भव्य मंदिर बनने जा रहा है। तो इसमें किसी प्रकार का कोई किसी प्रकार की मतलब लड़ाई झगड़ा या विवादित या उंगली नहीं उठानी चाहिए, बस स्वागत करना चाहिए।
हम्म
जिस तरह से अयोध्या में जब भगवान राम वनवास को गए थे और लौट करके आए थे, तो सभी लोगों ने चौदह वर्ष में जितने दिन होते हैं उतने दीपक अपने अपने घरों की दरवाजों पर, छतों पर लगाए थे।
हम्म
तो जो भी हो रहा है, यदि शालिग्राम शिला के द्वारा भगवान श्री राम की मूर्ति का अवतरण हो रहा है तो भगवान की कृपा से ही हो रहा है। उनकी कृपा के बगैर कुछ नहीं है, कुछ भी संभव नहीं है। और शास्त्रीय विधि के साथ होगा, पूरा पुराणों के द्वारा होगा और प्रामाणिक के द्वारा होगा, कुछ भी गलत नहीं होगा। और ऐसे इस दृश्य का हम सबको स्वागत करना चाहिए और लाखों सनातनियों की भावना की बात है।
ठीक है, हमारे साथ इस पैनल में साध्वी गीतांबा तीर्थ जी भी जुड़ चुकी हैं श्री दुर्गा शक्तिपीठ से। बहुत स्वागत है साध्वी आपका इस चर्चा में। देखिए, भव्य राम मंदिर की बात हम कर रहे हैं और शिलापटों का भी लगातार जिक्र किया जा रहा है। नेपाल से इनको लाया गया है और बात हो रही है इसलिए क्योंकि छह करोड़ साल पुराने हैं, नेपाल से अद्भुत रिश्ता है इनका। आप कैसे देख रहे हैं इनको?
यहाँ बहुत ही भावनाएं जुड़ी हुई हैं।
जी।
और रह गई बात ये कि जो हमारे यहाँ शिला आया है, तो शिला पर जब तक आकार नहीं दिया जाएगा तब तक मजा नहीं आएगा। आकारवंतः खल मूर्तिमंतः, जब आकार आएगी तभी मूर्ति की मान्यता होगी।
हम्म। लेकिन लेकिन उस आकार का जिसका आप जिक्र कर रही हैं उस पर थोड़ा विवाद भी है।
और
ये कहा जा रहा है कि उसको छेनी से नहीं तोड़ा जा सकता।
नहीं, वो नहीं, विवाद दिखाना तो बेकार की बातें हैं, क्योंकि माँ बाप की गोदी में बच्चे खेलते हैं, कूदते हैं, ऐसा नहीं है क्या वो जब हम वो शिला उठाए होंगे तो उस पर कई लोग चढ़े होंगे, रस्सियां बांधे होंगे, कई लोग उठाए होंगे, ऐसा नहीं है।
जी जी जी। हम्म
हमें इतना भावनाओं में नहीं जुड़ना चाहिए। हाँ, वो पत्थर हम, वो शिला जो है हमारे भगवान गंडकी नदी से निकला है, तो हमारे भगवान का प्रारूप है, स्वरूप है।
हम्म
लेकिन जब तक उसको हम स्वरूप नहीं देंगे तब तक आनंद नहीं आएगा, और स्वरूप उसको देना चाहिए। अगर स्वरूप दिया जाएगा तभी उसमें आनंद आएगा।
हम्म
रह गई बात यह कि हमारे यहाँ जो नदी है गंडकी नदी, उसमें एक कीड़ा होता है, जो कीड़ा मूर्तियों को बनाता है। हम लोग बाहर नहीं बनाते हैं, वो छोटी छोटी मूर्तियों को, पत्थरों को काट काट के बनाता है।
हम्म
तो ये जो शिला है वो कटा हुआ नहीं है, इसको कीड़ा ने कोई आकार नहीं दिया है, इसलिए इसको हम मूर्ति का आकार दे सकते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं, हम आकार दिया जाना चाहिए।
हम्म
और अगर हमारे पुराणों को आप पढ़ेंगी तो वृंदा के श्राप से भगवान पत्थर बने हैं, तो उसमें ये आया है कि वो जो कीड़ा है बबरी, तो वो कीड़ा से काट काट के जो शिला है उसको काट काट के मूर्ति का स्वरूप वो कीड़ा देता है।
जी। हम्म जी।
तो इस मूर्ति में जो ये हमारे यहाँ पत्थर आया हुआ है, जो शिला आया हुआ है, इसमें कहीं से भी आकार नहीं दिया गया है, उस कीड़े ने कोई आकार नहीं दिया है।
हम्म हम्म
तो इसको जाहिर सी बात है कि हम लोग आकार दे सकते हैं और इसको एक स्वरूप, मूर्ति का स्वरूप दिया जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल
उसके बाद इसका जो आनंद आएगा बहुत बढ़िया है।
जी। सबके देखिए मत अलग अलग हैं। आपका मैं रुख करूंगी डॉक्टर विवेक तांगड़ी जी। विवेक तांगड़ी जी, विष्णु जी का अवतार बताया जाता है, इससे साक्षात कुछ कथाएं कुछ कहानियां भी होंगी इससे जुड़ी हुई।
जी नहीं तो मैंने वृंदा वाली आपको <clears throat> कथा बताई जी।
जी हाँ, वो आपने शुरुआत में उसका जिक्र किया।
और तभी से हमारे यहाँ शालिग्राम की पूजन प्रारंभ हुई और जिस प्रकार से बताया चौबीस अवतार तो इसमें है ही।
हम्म
जैसे मैं आपको बताऊं, मैंने देखा अनंत शाली शालिग्राम, अनिरुद्ध शालिग्राम, चतुर्मुखी शालिग्राम, दामोदर शालिग्राम, गरुण शालिग्राम, हरिश शालिग्राम, हयग्रीव शालिग्राम, हिरण्यगर्भा शालिग्राम, ऋषिकेश शालिग्राम, इस प्रकार से सब स्वरूप है। जैसे अभी आ, हमारी आ, साध्वी जी ने बताया, और ये कीड़ा उस पत्थर में प्रवेश करके विभिन्न प्रकार के अंदर आकृतियां बनाता है। और कभी मेरे पास एक शालिग्राम मेरे घर पर जिसको मैं पूजन करता हूँ उसमें चक्र की आकृति बनी।
जी। हम्म
तो ये बात तो सत्य है कि कीड़ा उसको में अंदर आ, उसके स्वरूप देता है भगवान का, और तभी हम इनको कभी केशव शालिग्राम, कभी कृष्ण शालिग्राम, कभी कूर्म शालिग्राम, इन सब का आ, का प्रतीक मानते हैं।
हम्म हम्म
तो निश्चित आकार देने के बाद ही
अच्छा, जो हम लोग घर में पूजा करते हैं शालिग्राम की, ये जो शिलापट हैं, इनमें कुछ विभिन्नताएं हैं या एक जैसा ही है?
नहीं, निश्चित विभिन्नताएं होती हैं। इसमें रंग की विभिन्नता होती है, कुछ कुछ में विशेष प्रकार की धारियां पड़ी होती हैं।
जी
तो उस मैंने बताया ना पैंतीस प्रकार के, उसमें से चौबीस अवतार के स्वरूप में रहते हैं।
जी
तो सब शालिग्राम को अलग अलग जो इसके पहचानने वाले हैं उसको पहचानते हैं।
ठीक है। नागेंद्र महाराज जी,
जी
आप किसी बात का जिक्र करना चाहें?
जी, मैं यही कहना चाहूंगा कि ये शालिग्राम शिला के द्वारा भगवान श्री राम को मूर्त रूप दिया जाएगा। ये सोने पे एक सुहागा है और भगवान का ही स्वरूप मान करके, और जो भगवान के जो बनाएंगे उसको, वो भी भगवान के ही अंश है।
हम्म
तो इसमें किसी प्रकार का कोई विवाद किसी को नहीं करना चाहिए, क्योंकि शिला है और शिला को भगवान के लिए उपयोग में ले रहे हैं, हम किसी अलग चीज में उपयोग नहीं ले रहे हैं।
हम्म
और शास्त्रीय विधि है, कई प्रकार की शिलाओं के द्वारा भगवान की मूर्तियों का मूर्त रूप दिया जाता है।
हम्म ठीक है।
हाँ, इसमें कोई बात नहीं है। और शालिग्राम शिला से भी भगवान का रूप बनाया जाता है।
गीतांबा तीर्थ जी।
जी जी देखिए, हम जहां तक समझते हैं कि बहुत कष्ट सह करके माँ बाप एक संतान पैदा करते हैं। एक माँ संतान पैदा करती है तो बहुत कष्ट करके सहती है।
हम्म
उस कष्ट का नतीजा होता है कि माँ की ममता छलकती है, उस कष्ट का नतीजा होता है कि माँ उसको प्यार देती है, उस कष्ट का नतीजा होता है कि माँ उसको आकार देती है।
हम्म
इस तरह से अगर देखा जाए तो एक, अगर हम मान लीजिए हम उस पाषाण को हम भगवान मान रहे, मान नहीं लीजिए है ही, लेकिन रह गई बात यह कि जब तक आकार नहीं दिया जाएगा आनंद नहीं आएगा।
हम्म
और आकार में अगर हमारे मन में ये भावना आ रही कि हमें हमारे जो शिलापट है उसमें कष्ट होगा, तकलीफ होगी, तो आकार के लिए अगर थोड़ी सा तकलीफ मेरे भगवान को होगी तो इतना दिन उन्होंने तकलीफ सहा है, एक तकलीफ और सही, लेकिन उनका आकार होना चाहिए। जब तक आकार नहीं होगा तब तक आनंद नहीं आएगा। और आकार देने के लिए उनको अच्छी तरह से जो भी आकार दें, वो फलहार पर रहें, वो अच्छे मतलब संस्कारों में रहें, वो अपना पूजा पाठ वंदन करके भगवान के पास जाएं, उनसे प्रार्थना करें, तो उसमें एक और आनंद आएगा और उसमें एक और कहा जाए तो उसका भाव पैदा होगा।
हम्म
भाव पैदा होगा तो अनायास भगवान की मूर्ति और सुंदर बनेगी और खूबसूरत बनेगी। तो उसमें जो सात्विक लोग हों उनको जोड़ा जाए, सात्विक लोग जोड़ेंगे तो जाकर के अच्छा सा आकार बनेगा। और बिना आकार का अगर पाषाण रखा जाएगा तो प्रणाम तो सभी करेंगे, इसमें कोई संदेह नहीं, और करना भी चाहिए और करेंगे भी, लेकिन एक जो आकार मिलना चाहिए वो अगर मिलेगा तो फिर आनंद ही आनंद होगा।
ठीक है
और आकार मिलना चाहिए, मेरी समझ से।
जी।
डॉक्टर विवेक तांगड़ी जी।
हमारे यहाँ कहा गया है कि हम लोग के यहाँ जो ध्यान परंपरा है, पूजन परंपरा है, उसमें साकार ब्रह्म और निराकार ब्रह्म, इन दोनों के पूजन होते हैं।
हम्म
तो निराकार ब्रह्म है जिसका कोई आकार नहीं है, ध्यान लगा के अपने अंदर की ज्योति को स्थित किया जाता है। और साकार ब्रह्म जिनको आकार दे के, जैसे हम मंदिर में मूर्तियां देखते हैं जो हमारी देव मूर्तियां हैं, उनका साकार ब्रह्म यानी मूर्तियों का जो विधान है वो इसीलिए बना है कि व्यक्ति मंदिर के अंदर ऊर्जा स्रोत को ग्रहण करे और उस छवि को देख के उस छवि के आदर्शों को पालन करे।
हम्म
तो निश्चित रूप में साकार ब्रह्म यानी अगर मूर्ति को आकार दे के उसको प्रतिष्ठित किया जाएगा तो एक दिव्य और अलौकिकता आएगी। एक बात मैं और कहना चाहूंगा कि ये जो बहस छिड़ी है, कोई भी बहस बिना प्रभु इच्छा के नहीं छिड़ती।
हम्म
तो मेरे मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम जब सिंहासन पे बैठेंगे उससे पहले इन सब शंकाओं का अंत हो जाएगा। यानी निर्विवाद रूप से प्रभु ने सोचा कि एक और विवाद कहीं फिर से ना उत्पन्न हो मेरे बैठने के बाद, तो उससे पहले ही इस विवाद का हमारे धर्माचार्य, हमारे जगत गुरु की ओर से हो जाए, क्योंकि कहा गया है राम राज बैठे त्रैलोका, हर्षित भय गए सब शोका।
हम्म
सभी प्रकार के शोक समाप्त हो जाते हैं जब हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम राजा बन के बैठते हैं।
जी बिल्कुल। और देखिए नेपाल का भी जिक्र इसलिए बार बार हो रहा है क्योंकि माता सीता का भी वास्ता है, ताल्लुक है वहां से।
जी बिल्कुल,
और कहा यह जाता है कि हमारे दो, दोनों जो देश हैं नेपाल और भारत, बहुत ऐतिहासिक और प्राचीन संबंध है वहां से, और इसीलिए ये जो रिश्ता है, ये जो नाता है, इसका गहरा जुड़ाव है वहां की धरती से।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। और हम लोग आजकल टीवी सीरियल में तो देखते ही हैं कि ये रिश्ता क्या कहलाता है।
हम्म
यहाँ भी देखने को मिल रहा है कि हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम, हमारी भगवती स्वरूपा माँ सीता जो नेपाल के स्थान पे हैं जहाँ पर हमारे मर्यादा पुरुषोत्तम का विवाह हुआ, निश्चित रूप से ये दोनों का सामंजस्य बैठ के जब वो दिव्य, मैं तो अभी देख के ही मन से ही इतना आनंदित और हर्षित हो रहा हूँ, वो जब साकार होगा, सामने आएगा, तो भव्य स्वरूप निश्चित ही सबको, संपूर्ण विश्व को आनंद देने के लिए।
हम्म नागेंद्र महाराज जी, संतों में कितना उत्साह है? संत तो बहुत उत्साहित है जी।
बहुत भारी उत्साह है, अरे बहुत उत्साह, आनंद और आंखें तरस रही हैं उस पल को देखने के लिए, उस दृश्य को देखने के लिए।
हम्म
मैं एक बात और कहना चाहूंगा, जो भी मूर्ति बनाएगा वो देवो भूत्वा देवम यजेत, सबसे पहले उस भगवान श्री राम की उस झांकी को अपने हृदय में उतारेगा, तब वह वो रूप सामने उस शिला में निकल करके आएगा और वो दृश्य इतना अद्भुत और एक अलौकिक, संपूर्ण विश्व का अलौकिक और आकर्षण का केंद्र रहेगा। वो जो शिला के द्वारा, शालिग्राम शिला के द्वारा प्रभु की मूर्ति का जो स्वरूप आने वाला है वो ऊर्जा का केंद्र बनने वाला है, बहुत बड़ी ऊर्जा का केंद्र।
और निश्चित रूप
जब छोटे छोटे शालिग्रामों में इतनी ऊर्जा होती है तो वहां तो विशाल का है जहां भगवान राम ने जन्म लिया है और उसी स्थान पर उसी शिला के द्वारा इतना बड़ा ऊर्जावान मंदिर बन रहा है, तो, तो बहुत ही आनंद की बात है और हम सब में बहुत ही खुशी की लहर है। इससे आनंद की बात और कुछ नहीं हो सकती। मेरे रोम रोम खड़ा हो गया है राम के मंदिर की बात को सुन करके।
हम्म
करोड़ों लोगों की आस्था जुड़ी हुई है कि प्रभु श्री राम के हम मंदिर के अंदर दर्शन करें भव्यता के साथ।
देखिए वो शिलापट भी दिखा रहे हैं।
राजा है राम और हमारे राजा राम कैसे मंदिर में विराजे और कब विराजेंगे, उस दृश्य को देखने के लिए हम सब लोगों की आंखें तरस रही है।
हम्म देखिए भक्तों में भी वो उत्साह है, वो उत्साह दिख रहा है साफ।
बिल्कुल बिल्कुल। और निश्चित मैं आपको बता दूं कि साक्षात आपके विश्वकर्मा का जन्म होगा उस व्यक्ति के अंदर जो ये शिला से भगवान को स्वरूप देगा, क्योंकि इस समय तो देवता भी आतुर होंगे, निश्चित रूप से सब देवता आतुर होंगे कि कैसे, और जिस समय वो वहां पर प्रतिष्ठित किए जाएंगे तो इस पूरे ब्रह्मांड के सभी देवता वहां उपस्थित होंगे विभिन्न स्वरूपों में हमारे आपके अंदर ही जन्म लेके।
जी। हम्म
और ये अद्भुत संयोग है और हम सब लोग के लिए हर्ष का विषय है और हम लोग का जीवन धन्य है कि इतने सालों से, सैकड़ों वर्षों से जो चल रहा था, हम लोग के जीवन में हम लोग को अपने इन आंखों से देखने को मिलेगा, हम लोग का जीवन मोक्ष को प्राप्त होगा निश्चित ही।
हम्म हम्म जी। साध्वी गीतांबा तीर्थ जी का मैं जिक्र करूंगी यहाँ पर, उन, उनको भी इस चर्चा में यहाँ पर लाऊंगी। चमत्कारी शिला कहा जाता है शालिग्राम को अगर देखा जाए तो।
जी बिल्कुल, इसमें कोई संदेह नहीं है। हमारे भगवान की जो भी चीजें हैं सब चमत्कारिक हैं, और चमत्कार का तो पूछिए मत, चमत्कार नहीं होता तो इतना बड़ा शिला कहाँ जनकपुर और कहाँ अयोध्या। इतना बड़ा शिला अगर अयोध्या आया है तो बहुत बड़ा चमत्कार है। ये उन्हीं का चमत्कार है, उन्हीं की कृपा है और उन्हीं का आशीर्वाद है कि लोग ऐसी मानसिकता मन में बनी कि वहां का ही शिला आवे और उस शिला को यहाँ सजाया जाए। ये उन्हीं का है, भगवान की कृपा है कि वहां से आया है। और रह गई बात ये कि जो शिला हमारे यहाँ आया है, जो हम घर घर में पूजते हैं, जिस तीर्थ के लिए हम लोग नेपाल जाकर के गंडक नदी जाते हैं वहां भगवान का दर्शन करने, आज वहां से उनका एक खंड आया हुआ है, तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात है।
हम्म
और ये आस्था, विश्वास, श्रद्धा सब कुछ इसमें हजारों लोगों क्या करोड़ों लोगों का इसमें छुपा हुआ है। और हमारे भगवान जिस समय वहां स्थापित होंगे उसका आनंद ही कुछ और होगा। जैसे अभी पंडित जी ने कहा कि रोम रोम खड़े हो रहे हैं, बिल्कुल हो रहे हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। ये तो ऐसी खुशी है जैसे गूंगे को गुड़ खिलाया जाए और कहा जाए कि इसका स्वाद बताओ तो गूंगा नहीं बता पाएगा। उसी तरह से हम भक्त लोग इस समय इतने खुश हैं कि अपनी भावनाओं को प्रकट नहीं कर सकते। लेकिन यह है कि बहुत बड़ा ये जो भी उन्हीं की प्रेरणा से, हमारे भगवान की ही प्रेरणा से ऐसी प्रेरणा मन में आई है, तो ये बहुत
यानी कि जो ये संयोग है वो हर तरफ शुभ ही शुभ दिख रहा है। देखिए इस वक्त एक और चर्चा चल रही है, अगर देखा जाए तो सनातन पर बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है, देश भर में सनातन पर चर्चा हो रही है।
बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ लोग विवादित बयान भी दे देते हैं, कुछ लोग पक्ष में रहते हैं, कुछ लोग विपक्ष में रहते हैं। हम चाहेंगे आप संत जनों से एक एक प्रतिक्रिया जरूर इस पर हो जाए।
देखिए, विवादित बयान तो इसलिए देते हैं ये लोग कि अगर विवादित बयान नहीं देंगे तो ये हाईलाइट नहीं होंगे।
विवेक जी,
इनको हाईलाइट होना है तो विवादित बयान ये देंगे ही देंगे, क्योंकि सनातन धर्म में एक ऐसा है कि इसमें सिर्फ सहना ही सहना है। हमारे सहने की परीक्षा ये लोग लेते हैं, अलूल जलूल बोलते हैं और हम भी बड़बड़ा करके चले जाते हैं, लेकिन सजा अब इनको मिल रही है। अब इनको कोर्ट कचहरी अदालत दौड़ना पड़ रहा है। अब इनको समझ में आएगा धीरे धीरे इन लोगों की जो जबान चल रही है ना सनातन धर्म के खिलाफ, वो बंद हो जाएगी, क्योंकि जब इसका एक कानून बनेगा तब इनकी समझ में आएगा।
ठीक है
और हमारा संत समाज इतना अब जागरूक हो चुका है कि इनके लिए कानून एक बार धर्म संघ ले ही आएगा, आपके पास जरूर ये आएगा कि नहीं अब एक हमारा धर्म संसद बनना चाहिए।
विवेक जी, बिल्कुल, देखिए बिल्कुल बिल्कुल,
हाँ।
मैं दोनों दो बिंदु रखूंगा जी बहुत जल्दी से।
क्योंकि वक्त नहीं है इस चर्चा को आगे बढ़ाने का। जी
तो शालिग्राम के चमत्कारी स्वरूप के बारे में आप जानना है तो बिहार के चंपारण में एक मंदिर है जहां विगत दो सौ वर्षों से शालिग्राम का जो शिला है वो आकार बढ़ा रही है। छोटी सी आई थी और अब नारियल के स्वरूप में आ गई, ये तो विषय लगा दिया। और बाकी रही कि जिस प्रकार से सनातन धर्म के विषय में लोग विवादित बयान दे रहे हैं, तो मैं इतना ही कहना चाहूँगा, जिस प्रकार से सूर्य है उसी प्रकार से, जिस प्रकार से दिन होता है रात होता है, उसी प्रकार से जहाँ धर्म है वहाँ अधर्म भी है।
हम्म जी जी
धर्म को जानने के लिए अधर्मी जब बढ़ते हैं तभी हम लोग की धर्म के प्रति आस्था और आसक्ति और बढ़ जाती है। और निश्चित रूप से हम तो उस मानस के, हम तो उस देवता के पुजारी हैं जहां हमारे तुलसीदास जी ने लिखा है सिया राम मैं सब जग जानू।
ठीक है।
तो जब सबके अंदर सिया राम है तो।
देखिए बहुत माफी के साथ कहना चाहूंगी क्योंकि चर्चा को आगे बढ़ाने का समय नहीं है, वक्त इजाजत नहीं दे रहा। आप सभी पूज्य संतों का बहुत बहुत शुक्रिया इस पैनल में जुड़ने के लिए, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार। तो भव्यता ऐसी जिसका जिक्र लगातार हमारे पूज्य संत भी कर रहे थे। इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में इतना ही, कुरुक्षेत्र में इतना ही, लेकिन आगे भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा।